कोई गारेंटी नहीं है इस आदमी का इस आदमी का एक ही गारेंटी है कि इस देश की धन संपदा को लूट करके अपने दोस्त के खजाने में पहुचा देंगे एक ही guarantee है कि railway बेच देंगे, airport बेच देंगे, port बेच देंगे, सरक बेच देंगे, नदी बेच देंगे, ख़दान बेच देंगे और इस देश के जो आम लोग हैं वो नौकरियों के लिए दरदर तरपेंगे, दरदर भटकेंगे और जो भी guarantee इन्होंने कहा था, मैं आपसे पूछता हूँ कि कौन सी guarantee पूरी हुई है, बोलिए, 15 लाग आपके खाते में आया, 15 लाग खाते में आया, 2 करोर नोकडी मिली, महिंगाई कम हुआ, काला धन आया, तो कौन सा guarantee पूरा हुआ है जी, कौन सा guarantee पूरा हुआ है, मंदिर बनाने का, एक बात बताईए, मंदिर की बात चली है, तो मैं भी एक बात कहना चाहता हूँ, देखें है राम जी के साथ फोटो सीता जी का, एक फोटो बता दीजिए, एक भी फोटो देखें है, सीता जी का राम जी के साथ, पहले हमारे घर में दादी जब कलेंडर लगाती थी तो उसमें फोटो होता था भगवान प्रभू स्रीराम का सीता जी का लक्षमन जी का और हनुमान जी का होता था कि नहीं होता था हनुमान जी सीता जी लक्षमन जी कोई फोटो में नहीं दिख रहे हैं मतलब मतलब यही होता है कि जिनको धर्म का मतलब नहीं मालूम होता है तो जब वो धर्म का पाखंड करते हैं तो उनसे गलती होई जाती है वह स्वामी तुलसिदास ने लिखा है रावन रथी विरथी रघुवीडा मतलब रावन रथ पर सवार है और भगबान पर्भू सिरी राम पैदल चल करके आ रहे हैं बताएए आज की तारीक में रथ पर क समाज को बाठने वाले लोग रच पर सबार थे समाज में नफरत फैलाने वाले लोग बिसी स्याई का सेक्रेटरी बनेगा गरी मंत्री का बेटा और हमको जो है ठेके का नौकरी दीजिएगा मंत्री बनेगे पात साल के लिए प्रधान मंत्री मनेगे पात साल के लिए और अ हमारी जान जाती है तो हमको सहीद का दर्जा नहीं दीजियेगा कि एक तरफ डॉक्टर स्वामी नाथन को भारत रतन देते हैं और दूसरी तरफ इस देश के खिसानों के उपर डंडे चलाते हैं गोलियां चलाते हैं आसु गैस के गोले छोड़ते हैं बोलिए बैमानी है की नहीं है साथियों मेरी आवाज जहां तक पहुँच रही है मेरी आवाज जहां तक जा रही है मगजच छेत्र के सहाबाद इलाके के बिहार की इस महान भूमी के आप सभी आदर्निया बुजर्गों का माताओं बहनों का नौजवान साथियों का किसानों मजदूरों का नौकड़ी करने वाले बिजनेस करके चोटा मोटा काम धंधा करके खून पजीने की कमाई से अपने पडिवार का भरन पोशन करने वाले बिहार के आप तमाम महनत कस आवाम का करांतिकार इस्तक्बाल करता हूं आपका हार्दी कभिनन्दन करता हूं दोस्तों मैं सबसे पहले नमन करना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के कद्दावर नेता अनुगरह बावु को मैं नमन करना चाहता हूँ और अंगाबाद की इस पावन भूमी को मैं नमन करना चाहता हूँ सम्मानित मंच पर उपस्थित बिहार प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के तमाम कारिकरताओं और नेताओं को और आप लोगों से सबसे पहले मैं यह साजा करना चाहता हूँ सामने पीछे जो वो सीमेंट वाला मंच दिख रहा है न सबसे पहली बार इस गांधी मैदान में हम उसी मंच पड़ाए थे जब बिहार के पूरे बिहार के सूबे बिहार में 3800 जिले में जनगनमन यात्रा लेकर के हम चल रहे थे और उस जनगनमन यात्रा की यही मांग थी कि हम बिहार को फिर से अबबल राज बनाना चाहते हैं बिहार की जो गरिमा है उस गरिमा को वापस लाना चाहते हैं और बिहार की जो संस्थाएं हैं बिहार के जो विश्विद्याले हैं उनका मान सम्मान वापस दिलाना चाहते हैं मैं आप सब लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ कि जो पटना इन्वस्टी है उसको इस्ट का ऑक्सफोर्ड कहा जाता था और दुनिया के महान बैग्यानिक, कलाकार, साहितकार, इतिहासकार, तमाम तरह की भुभूती पटना विस्विद्याले से निकले मेड़े भी पढ़ाई लिखाई मगद इन्वस्टी से हुई है और मगद छेतर के एक बड़े मशूर मघी कभी हुए जिनका नाम था मत्रा प्रसाद नवीन और मत्रा प्रसाद नवीन कहते थे भूख से तरप के मरवा काहे मरने होते लड़के मर जाँ जुलमी बढ़ला तहू बढ़ी जा भूख से तरप के मरवा काहे मरने होतो लड़के मर जाँ मैं समस्ता हूँ कि बिहार को बिहार की एक-एक आवाम को यह बात याद करने की जरूरत है कि हमारा गौरब साली इतिहास क्या रहा है हमारी इतिहासिक पड़म-पड़ा क्या रही है यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत जोरो निया यात्रा के क्रम में जब हमारी यात्रा मनिपूर से चल करके बिविन राज्यों से होते हुए 33 दिन एक बार फिर से जब औरंगावाद की महान भूमी पर पहुची है तो मैं एक दर्द आप तमाम लोगों से साजहा करना चाहता हूँ कहते हैं न कि दुनिया के किसी इलाके में चले जाइए कोई पद ले लिजिए कोई पोस्ट ले लिजिए लेकिन एक बिहारी अगर जनमता बिहारी है तो मरते दम तक बिहारी रहता है उसकी पहचान बिहारी रहती है और हम जहां भी जाते हैं हर जगह लोग य हैं कि अच्छा कनहिया ये बताओ कि बिहार में क्या हो गया और उस वक्त मैं बड़े अपसोस के साथ आप लोगों से यह दर्द साजा कर रहा हूं कि मेरे आंखों में पानी आता है और पहली बार जिंदगी में आँख सर मुसे नीचे जुख जाता है क्योंकि बिहार में पटना में जो बैठे हुए राजनेता है उनको नहीं मालूम है कि अपनी राजनितिक अवसरवाधिता के चलते बिहार की भूमी का पूरी दुनिया में ये लोग अपमान कर रहे हैं ये भूल गए है कि बिहार कौन सी धर्ती है और बिहार ने किस तरीके से दुनिया को सत्त और अहिंसा का पाठ पढ़ाया है बिहार सिर्फ सत्त और अहिंसा की भूमी नहीं है बिहार मोक्ष की भी भूमी है और पूरी दुनिया के हिंदू मोक्ष लेने के लिए मुक्ति लेने के लिए बोध गया में पिंडदान करने के लिए आते हैं और पूरी दिनिया को सत्त और अहिंसा का पाठ पराने वाला महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध पैदा सिध्यार्थ हुए थे महात्मा बुद्ध नहीं पैदा हुए थे लेकिन सिध्यार्थ जब बिहार की धर्ती पर आए तो people के पेड़ के नीचे वो महात्मा बुद्ध हो गए उनको ज्ञान की प्राप्ती हुई वो महात्मा बुद्ध बन गए आप सब जानते हैं ये Congress Party का मंच है और आप सब Congress Party के सेर दिल कारी करता हैं जिन्दा दिल इंसान है आप लोग तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि जिनको हम बापू कहते हैं मोहन दास करम चन मोहन दास करम चन जब बिहार में आए तो वो मोहन दास थे बिहार की जनता ने उनको महातुमा गांधी बना दिया बिहार की जन्ता ने उनको बाफू बना दिया बिहार वो धर्ती है अगर हम आरभट की बात करें तो अगर बिहार नहीं होता आरभट नहीं होता तो जीरो नहीं ढूंडा जाता और इंसान चांद पर नहीं पहुँच पाता और इंसान चांद पर पहुचा है तो जीरो को खोजने की बज़े से पहुचा है बिहार वो भूमी है कि जहां पर एक मात्र देश के राष्ट कभी पैदा हुए और राष्ट कभी का नाम दिनकर है और दिनकर कहते हैं सांती नहीं तब तक जब तक सुख भाग न नरकास्तम होगा नहीं किसी को बहुत अधिक और नहीं किसी को कम होगा यह दिनकर लिखते हैं यह बिहार की जो एतिहासिक पडमपड़ा है यह बिहार की जो गौरब साली पडमपड़ा है उस बिहार की गौरब साली पडमपड़ा को धूमिल करने का काम किया है भाजपाने बिहार की गौरब साली पडमपड़ा को पल्टू राम बनाने का काम किया है भाजपाने इसलिए मैं आप तमाम लोगों से एक अपील करना चाहता हूँ सवाल चुनाव जीतने का नहीं है सवाल किसी को मुख मंतरी और प्रधान मंतरी बनाने का नहीं है सवाल ये है कि बिहार में रहने वाले जो 14 करोर लोग है चाहे वो किसी भी जाती के हो चाहे वो टीका लगाने वाले हो या टोपी पहनने वाले हो किसी भी धर्म के हो, किसी भी समप्रदाय के हो, किसी भी बोली को बोलने वाले हो चाहे वो बगी बोलते हो, भोजपूरी बोलते हो, मैथली बोलते हो, अंगिका बोलते हो, कोई भी भाषा बोलते हो बिहार के जो 14 करोड लोग है, उनके आत्म सम्मान का सवाल है फुट वॉल हैं जी भोट ले लीजिएगा और जम बन करेगा तब लतिया दीजिएगा ये जो बिहार के लोग हैं बिहार के लोगों को ये सोचना परेगा महज अपनी कुरसी के लिए महज अपनी राजनीती के लिए महज अपने चुनावी गुना गनित के लिए बिहार के भविस्ट को अंधकार में धखेला जा रहा है इसलिए में बिहार के नौजवानों से खास करके ये अपील करना चाहता हूं दोस्त एक बात याद रखिएगा ये लड़ाई किसी पार्टी को सत्ता में लाने की नहीं है ये लड़ाई इस बात की है कि अगर हम इस देश के नागरिक हैं तो हमारा हक इस देश के दोसरे नागरिकों के बड़ाबर है की नहीं है लडाई इस बात का है कि अगर इस देश में ग्री मंत्री का बेटा कौन है बोलिये न जी आपको ED से थोड़ी डर लगता है अरे आप लोग तो इमानदार लोग हैं आपके घर पे अगर income tax वाला आ जाएगा तो उल्टे उसको चाय पिला करके जाना परेगा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है डरें वो घबराएं वो जो बैमानी किये हो जो इमान से जीते हैं उनको डरने और घबराने की ज़रूरत नहीं है तो मेरा सवाल ये है कि इस देश में अगर ग्री मंत्री का बेटा BCCI का सेकरेटरी बन सकता है इस देश में अगर MP लोग पाँच साल के लिए बन सकते हैं MLA पाँच साल के लिए बन सकते हैं नितीज कुमार जी पाँच साल में तीन बार मुखमंत्री बन सकते हैं तो हमको भी नौकडी देनी पड़ेगी बोल ये गलत बोल रहा हैं कि सही बोल रहा हैं सही बोल रहे हैं न अगर यहां बैठे हुए हमारे नेता आदर्निया जराम जी छे साल के लिए सर आप MP बनते हैं और आपको पेंसन भी मिलता है राजसवा में तो आपको अगर पेंसन मिलता है तो देश की रक्षा में खरे ये जो सिपाही हैं बर्दी पहन करके सामने खरे हैं आपको पेंसन मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए बोलिये मत डरिये गरी मंत्री से दरने की ज़ुरत नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ ये नियाई की बात है नियाई की बात ये है कि अगर इस देश में परधान मंत्री के चंदा दाताओं का सारहे 14 लाख करोर कितना सारहे 14 लाख बाबूरे सुझना बिठा के देख लेना कि क्या गो सुझना बिठाना परेगा सारहे 14 लाख में जारे 14 लाख करोर अगर परधान मंत्री के दोस्तों का करजा माफ किया जा सकता है तो बिहार के भीतर भी मखाना उगाने वाले मक्का उगाने वाले धान उगाने वाले, गेहूं उगाने वाले और सबजी उगाने वाले किसानों का करजा माफ करना परेगा, बोलिए गलत बोल रहे हैं कि सही बोल रहे हैं कॉर्परेट का करजा माफ कीजिएगा और किसान का करजा माफ नहीं कीजिएगा BCCI का secretary बनेगा गरी मंत्री का बेटा और हमको ठेके का नोखड़ी दीजिएगा मंत्री बनेगे 5 साल के लिए परधान मंत्री बनेगे 5 साल के लिए और अगनी वीड योजना के तहद हमको 4 साल का नोखड़ी दीजिएगा है चार साल का नोकरी दिजिएगा और उसमें देश की सेवा करते हुए अगर हमारी सहादत होती है हमारी जान जाती है तो हमको सहीद का दर्जा नहीं दिजिएगा हमारे घर से लोग फौज की नोकरी करते हैं बेल्ट की नोकरी करते हैं हमारे घर से लोग सिख्षक की नौकरी करते हैं पुलिस की नौकरी करते हैं खेती करते हैं मजदूरी करते हैं इसलिए हम मंच पे खड़ा हो करके राजनीती नहीं करते हैं न्याय और हक की लड़ाई लड़ते हैं ये बात याद रखियेगा और उसी न्याय की हक की लड़ाई में मैं बिहार के नौजवानों से एक अपील करना चाहता हूँ दोस्त घबरा करके आत्म हत्या करने की जरूरत नहीं है हम वो धर्ती हैं जहां चंद्गुप्त पैदा हुए थे और मौरी सामराज ने सिकंदर तक को चुनवती दिया था हम वो धर्ती हैं जहां हम सत्त और अहिंसा का पाठ भी पढ़ाते हैं तो हमारे हां दसरत मांजी भी पैदा हुए कि एक छेनी हतोरी से पहार काट करके रास्ता बना दिया था हम उस बिहार के लोग हैं इसलिए मैं अपने बिहार के आदर्मिय निवासियों से नागरिकों से एक अपील करना चाहता हूँ आपको फैसला करना परेगा आपको तै करना परेगा कि आप अन्याय के साथ खरे हैं कि न्याय के साथ खरे हैं बोलिए आप लोग न्याय के साथ खरे हैं इतनी जोर से आवाज लगाईए कि सत्ता को घबराहट होने लगे उनको ये एहसास हो जाए कि बिहार एक बार फिर से इस देश में क्रांती के लिए बनलाव के लिए तयार है उनको घबराहट हो जाए कि उनका जो फूट डालो राजकरो की नीती है वो फूट डालो राजकरो की नीती नहीं चलने वाली है और ये फूट डालो राजकरो की नीती क्या है टीवी खोल करके देख लीजिएगा भाई लोग आपसे कोई सिकायत नहीं है हमको मालूम है कि जो लोग मीडिया में नौकडी कर रहे हैं उनके पिता जी परधान मंत्री नहीं है ग्री मंत्री नहीं है मुख मंत्री नहीं है वो साधारन परिवार के लोग है लेकिन जो मालिक हैं वो मालिक इस देश के 140 करोड लोगों के साथ बैमानी करने के लिए तैयार है आप TV खोल करके देख लीजिये, TV आपका रिचार्ज कराया है आपने, रिचार्ज भरवाते हैं आप, लेकिन जब आप TV खोलेंगे, तो आपके खिलाफ दिन भर बात की जाएगी, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, कितना धिंडोरा पिता गया, धिंडोरा पिता गया कि करपूरी ठाकुर जी को भारत रत्म दिया गया है, बहुत खुसी की बात है, कि करपूरी ठाकुर जी को भारत रत्म दिया गया है, लेकिन करपूरी ठाकुर, जिस समाज के लिए लड़ते थे, जिस समाज के हक और अधिकार के लिए लड़ते थे, उनके बच्चों के दूरी नहीं दी जा रही है महिलाओं के साथ अत्याचार किया जा रहा है आप टीवी खोल करके देख लीजिएगा बड़ा-बड़ा दावा किया गया क्या कहा गया कि चोधरी चरण सिंग जी को भारत रतन दिया जा रहा है दॉक्टर स्वामी नाथन को भारत रतन दिया जा हैं और दूसरी तरफ इस देश के किसानों के उपर डंडे चलाते हैं गोलियां चलाते हैं आसुगैस के गोले छोड़ते हैं बोलिये बैमानी है कि नहीं है भारत रतन दे रहे हैं और किसान कह रहे हैं कि हमको हमारे फसल के दाम की गैरेंटी करो तो किसान को उनके फसल की ग गैरेंटी है महराज भाजपा की गैरेंटी होती तो एक मिनट के लिए मान भी लेते मोदी जी की गैरेंटी है तो बिल्कुल भरोसा मत कीजिए अगर विश्वास नहीं होता है तो यह सोधा जी से जा करके पूछ लीजिए गैरेंटी लिए थे न जी अच्छे यहाँ पर भी बहुत सारे लोग बैचे हुए है बियासादी हुआ होगा हमारा तो नहीं हुआ है तो हिंदू रिती रिवाद से अगनी को साक्षी मान करके साथ फेडा ले करके हिंदू रिती रिवाद से अगनी को साक्षी मान करके साथ जनम का वादा निवाने का गारेंटी लियत है न मोधी जी किये पुड़ा किये पुड़ा भाग गये न छोड़के कोई गारेंटी नहीं है इस आदमी का इस आदमी का एक ही गारेंटी है कि इस देश की धन संपदा को लूट करके अपने दोस्त के खजाने में पहुचा कि रेलबे बेच देंगे, एरपोर्ट बेच देंगे, पोर्ट बेच देंगे, सरक बेच देंगे, नदी बेच देंगे, खदान बेच देंगे और इस देश के जो आम लोग हैं, वो नौकडियों के लिए दरदर तरपेंगे, दरदर भटकेंगे और जो भी गैरेंटी इन्होंने कहा था मैं आपसे पूछता हूँ कि कौन सी गैरेंटी पूरी हुई है बोलिए 15 लाग आपके खाते में आया 15 लाग खाते में आया 2 करोण नोकड़ी मिली महिंगाई कम हुआ काला धन आया तो कौन सा गैरेंटी पूरा हुआ है जी कौन सा गैरेंटी पूरा हुआ है मंदिर बनाने का एक बात बताईए मंदिर की बात चली है तो मैं भी एक बात कहना चाहता हूँ मेरा जन्म मिथला की पावन भूमी पर हुआ है और मिथला के लोग यह बात जानते हैं कि मिथला की धर्ती माता जानकी की धर्ती है माता जानकी जिनके बारे में हम लोग कभी भी भगबान प्रभुस्री राम का नाम अकेले नहीं लेते हैं जब भी बोलते हैं तो क्या बोलते हैं? बोलते हैं सियापती राम चंद्र कीजए बोलते हैं नहीं बोलते हैं देखें हैं राम जी के साथ फोटो सीता जी का एक फोटो बता दीजिए एक भी फोटो देखें हैं सीता जी का राम जी के साथ पहले हमारे घर में दादी जब कलेंडर लगाती थी तो उसमें फोटो होता भगवान प्रभु स्री राम का सीता जी का लक्षमन जी का और हनुमान जी का होता था कि नहीं होता था हनुमान जी सीता जी लक्षमन जी कोई फोटो में नहीं दिख रहे हैं मतलब मतलब यही होता है कि जिनको धर्म का मतलब नहीं मालूम होता है न तो जब वो धर्म का पाख संस्कृत के धृत्धातु से जिसका अर्थ होता है धारन करना अगर आप धार्मिक हैं तो आपके अंग अंग से धर्म फूटता है और मैं राम चरितमानस को कोट करना चाहता हूं राम चरितमानस में तुलसिदास जी ने क्या लिखा है गौश्वामी तुलसिदास ने लिखा है रावन रती विरती रगुवीडा मतलब रावन रत पर सवार है और भगबान प्रभुसीर राम पैदल चल करके आ रहे हैं बताइए आज की तारीक में रत पर कौन सवार था कौन सवार था रत पर रत पर सवार थे अधर्मी लोग रत पर सवार थे अन्याई लोग रत पर सवार थे इस समाज को बाटने वाले लोग रत पर सवार थे इस समाज में नफरत पहलाने वाले लोग इसलिए मिहार के बासियों से कहना चाहता हूँ ए मैरे दोस्त बिहार का धर्म है बिहारी होने का धर्म है अपने हग और अधिकार के लिए संघर्स करना बिहारी होने का धर्म है कि 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा था तो बिहार का चपपा चपपा सामराज्य के खिलाफ लड रहा था इसलिए मैं बिहार के आम आवाम से अपील करना चाहता हूँ कि अगर इस देश में आप बदलाओ चाहते हैं चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं आप चाहते हैं कि महंगाई कम हो आप चाहते हैं कि बेकारी कम हो आप चाहते हैं कि किसानों को न्याई मिले आप चाहते हैं कि मजदूरों को न्याई मिले आप चाहते हैं कि नोजवानों को न्याई मिले अगर चाहते हैं तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि जब जब बदलाओ देश में हुआ है उसकी पहल बिहार से हुई है इस बात को याद रखिएगा बिहार अगर करवट लेता है तो इस देश में परिवर्तन होता है इस बात को याद रखिएगा इसलिए मैं आप तमाम बिहार भास्यों से अपील करना चाहता हूँ कि यह जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है यह हमारे और आपके न्याय की बात है यह जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है उस न्याय यात्रा में हम पाँच तरह का न्याय चाहते हैं कितने तरह का हाद उटा करके बताईए हम पाँच तरह का न्याय चाहते हैं हम चाहते हैं कि इस देश में युवाओं को न्याय मिले इसलिए हमारा पहला न्याय है युवा न्याय हम चाहते हैं कि इस देश में सभी समुदाय के लोगों को सभी जाती के लोगों को चाहे वो गरीब जेनरल हो, चाहे वो पिछडा हो, अती पिछडा हो, दलित हो, महादलित हो, अल्ग संख्यक हो, अकलियत समाज के हो, महिला हो, पुरुस हो, हम सब की भागेदारी सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो दूसरा न्याय है हमारा भागेदारी का न्याय, हिस्सेद नारी का न्याए और तीसरा न्याए है हमारा तीसरा न्याए है मजदूरों को न्याए चौथा न्याए है हमारा नारी को न्याए और पाचवा न्याए है हमारा किसानों को न्याए उन किसानों को न्याए दिलाना जो MSP का हक मांग रहे हैं और मैं आपको याद दिला दूँ बारतिय राश्य कॉंग्रेस के माननिया ध्यक्ष सिरिम मलिकार जुन खरगे जी और हमारे नेता राहुल गांधी जी ने कहा है कि अगर इंडिया गटवंधन की सरकार बनेगी तो हम सबसे पहला काम ये करेंगे कि किसानों को MSP की गारंटी देंगे MSP को कानूनी दर्दा दिया जाएगा इसकी घोषना कॉंग्रेस पार्टी ने की है तो पांच तरह के नयाई देने से इस देश को सक्ती मिलेगी तो आप बताईए आप देश को सक्तिसाली बनाना चाहते हैं गो नहीं बनाना चाहते हैं बिहार को सक्तिसाली बनाना चाहते हैं गो नहीं बनाना चाहते हैं इसलिए हम आपसे अपील करना चाहते हैं इसी अपील के साथ मैं अपनी बात को खत्म करूँगा कि आने वाले दिनो में जो अन्याई कर रहे हैं उनको अन्याई करने दीजिए लेकिन आप अगर न्याई चाहते हैं अपना न्याई चाहते हैं आने वाली पीड़ी का न्याई चाहते हैं तो आपको न्याई उध्धा बनना परेगा बोलिए न्याई उध्धा बनेंगे बिहार के एक एक लोग न न्याय युद्धा बनना है और यह जो भारत जोरो न्याय यात्रा का संकल्प है कि हम अन्याय के अंधकार में न्याय का दिया जलाना चाहते हैं इसमें आपको सामिल होना परेगा इन्हीं सब्दों के साथ तमाम सम्मानित मंच को एक बार फिर से धन्यवाद अदा करते हुए और जो हमारे पुलिस प्रसाशन के लोग हैं मीडिया के लोग हैं और आप तमाम जो लोग हमारी आवाज को सुन रहे हैं आप सब लोगों को धन्यवाद अदा करते हुए शुक्रिया अदा करते हैं अपनी बात को खत्म करूँगा शुक्रिया इनकलाब जुन्दावाद ज प्रेबिहार।